आप सोचे कि एक घर में 5 लोगों के लिए आपको खाना बनाना है तो चुनौती है। पहले जो है 5 लोगों के लिए खाना खिलाना है तो उनके लिए पॉकेट में पैसा होना चाहिए, तो पैसा कमाना है पहले आपको। हमारा चुनौती जो है हर दिन 1 लाख लोगों के लिए खाना बनाना है। मात्र 4 घंटा में जो है आपको ये 4 लाख बनाना है, 1 लाख बनाना है। तो ये एक बहुत बड़ा चुनौती है। पूरा दुनिया में इस तरह के किचन नहीं है। नहीं, मैं सिर्फ भारत की नहीं बोल रहा हूँ, पूरा दुनिया में जो इतना मात्रा में एक जगह पे जो खाना बनता है ऐसा कहीं भी नहीं है। सामान खरीदने से और सामान खरीदने से भी पहले इसकी धनराशि इकट्ठा करके सामान खरीद के फिर इस सामान को जो है खाना प्रोसेस करके फिर कुक करके फिर गाड़ियों में लोड करके फिर स्कूलों तक पहुंचाना और परोसना, ये पूरा सिलसिला जो है चलता है। ये जो कुकर आप देख रहे हैं ये चावल का कुकर है। तो बाप जो है बनता है स्टीम कुक बॉयलर में, और बॉयलर से पाइपलाइन में जो इसको कनेक्ट किया जाएगा और ये 100 किलो चावल जो है करीब 15 मिनट में बन जाता है। दाल इसमें बनेगा, दाल भी जो है उसी सिस्टम से जाएगा, यहाँ से नीचे जो है हाँ स्टीम से ही पकेगा और नीचे जाएगा वो, और कलेक्शन टैंक होगा उसका।
स्टीम से ही जो ट्रैवलिंग लगेगा उसमें खाना ठंडा होने का चांस।
नहीं, जैसे कि चावल जो है हमने पैक किया तो 4 घंटे के बाद में वो 70 डिग्री रहेगा वो खाने का टेम्परेचर। हाँ, नहीं ऐसा नहीं है। छोटे छोटे शहरों में भी हम लोग कई जगह है, जैसे मथुरा जिला है वो छोटा जगह है, दुर्ग जिला है छत्तीसगढ़ में, वहाँ हम लोग कर रहे हैं, राउरकेला में हम लोग कर रहे हैं।
सुदूर इलाके में जहां आदिवासी लोग रहते हैं वहां पे अभी तक रोड्स नहीं है, तो वहां पे कैसे पहुंचेंगे?
लेकिन हमने जो 1 लाख बच्चों के लिए फीड करना है वो जहाँ जहाँ रोड व्यवस्था है वही स्कूलों को हम लोग शामिल कर रहे हैं।
रोजगार से आप यहाँ के लोकल स्थानीय लोगों को कैसे जोड़ेंगे?
बिल्कुल, तो हमको 1-2 साल जो है हमको बाहर से आदमी रखना ही पड़ेगा जो इसको जानता है, और फिर यहाँ के लोग जो है जब सीख जाएंगे तो हम बाहर के आदमी को आपको सैलरी ज़्यादा देना है भाई, कोई नहीं चाहता है कि बाहर के आदमी लेके आए।
कोई भी कंपनी अगर यहाँ आती है, कोई भी एनजीओ आते हैं यहाँ पे, तो सबसे पहले रहता है कि झारखंड मतलब करप्शन।
करप्शन हर जगह पे है, ऐसा नहीं है कि जो है सिर्फ झारखंड में करप्शन है, यहाँ हर जगह पे बहुत अच्छे लोग भी है। आपको रावण भी मिलेगा तो राम भी मिलेगा, आपको कृष्ण भी मिलेगा, कंस भी मिलेगा, आपको उनसे डील करना है।
पूरे भारत देश में 68 महा किचन चलाने वाले अक्षय पात्रा का किचन आज हजारीबाग जिले में खुला है। झारखंड के जो महामहिम राज्यपाल हैं सीपी राधाकृष्णन और हजारीबाग जिले के सांसद श्री जयंत सिन्हा जी ने आज इनका उद्घाटन किया है। और एक चीज़ और आपको हम बता देते हैं कि अक्षय पात्रा पूरे भारत देश में 68 किचन चलाता है और सरकारी स्कूलों में मिड डे मील पहुंचाने का काम करता है और बच्चों को पौष्टिक आहार पहुंचाने में सफलता कायम किया है। उसी को लेकर आज हम यहाँ पे पहुँचे हैं। ये हजारीबाग ज़िले का मेगा किचन है, उनके जो संचालक हैं वो हमारे साथ हैं। सर, सबसे पहले तो आपको झारखंडी जोहार।
जोहार आपको भी।
किस तरह से हमने देखा है कि जिस तरह से आपने बेंगलुरु से शुरुआत किया था इस मेगा किचन का, और आज मिड डे मील पहुंचाने में आप कामयाब रहे हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट और राज्य सरकार के साथ मिलकर सबका साथ लेकर आज बच्चों को पौष्टिक आहार आप पहुंचा रहे हैं, तो आप झारखंड में भी आपका एक किचन खुला है, तो क्या क्या चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है आपको फ़िलहाल, और अभी तक क्या किचन 100% वर्किंग है या कितना टाइम और लगेगा?
सर, किसी भी बड़ा काम अगर करना है तो चुनौतियों से भरा ही होगा वो। तो हमारा काम तो बहुत बृहद काम है कि मतलब आप सोचे कि एक घर में 5 लोगों के लिए आपको खाना बनाना है तो चुनौती है। पहले जो है 5 लोगों के लिए खाना खिलाना है तो उनके लिए पॉकेट में पैसा होना चाहिए, तो पैसा कमाना है पहले आपको। या आप एक आपके घर में कोई शादी हो रहा है, 200, 400, 500 लोगों को खिलाना है, तो शादी के लिए जो है कितना दिन लगता है एक घर में जो है व्यवस्था करने की। तो हमारा चुनौती जो है हर दिन 1 लाख लोगों के लिए खाना बनाना है पर डे, और मात्र 4 घंटा में जो है आपको ये 4 लाख बनाना है, 1 लाख बनाना है।
पर डे।
तो ये एक बहुत बड़ा चुनौती है। लेकिन इस चुनौती को जो है कैसे निवारण करें, उसके लिए जो है हमें टेक्नोलॉजी और मैनेजमेंट ये सब का उपयोग करना पड़ता है। और अक्षय पात्रा की इस यात्रा में जो करीब 24 साल से हम लोग ये काम कर रहे हैं, हम बहुत कुछ सीखा है। तो उसके वजह से जो है हम लोग ये बहुत ही बृहद काम है। पूरा दुनिया में इस तरह की किचन नहीं है, नहीं मैं सिर्फ भारत की नहीं बोल रहा हूँ, पूरा दुनिया में जो इतना मात्रा में एक जगह पे जो खाना बनता है ऐसा कहीं भी नहीं है। तो ये सिर्फ हम लोग खाना नहीं बना रहे, हम खाना बना के उसको जो है स्कूल दूर दराज करीब यहाँ से 25-30 किलोमीटर दूर के स्कूलों में भी जो है हम लोग उनको वहाँ तक पहुँचाते हैं। तो इसमें सामान खरीदने से और सामान खरीदने से भी पहले इसकी धनराशि इकट्ठा करके सामान खरीद के फिर इस सामान को जो है खाना प्रोसेस करके फिर कुक करके फिर गाड़ियों में लोड करके फिर स्कूलों तक पहुंचाना और परोसना, ये पूरा सिलसिला जो है चलता है। तो लेकिन ये संभव है और मैं मानता हूँ कि इस कार्यक्रम के पीछे जो है भगवान की हाथ है और हमारी मंदिर की और हमारी संस्था की विभिन्न भक्तों की जो है प्रयास है। ये सिर्फ एक व्यक्ति का काम नहीं है, बहुत लोग, कई लोग जो है इसमें शामिल हैं।
थोड़ा सा सिर्फ संक्षेप में हम सिर्फ समझना चाहेंगे कि जो ये इक्विपमेंट है, ये इक्विपमेंट पूरी तरह से वर्किंग कब तक हो जाएंगे या फिर इसमें क्या क्या जैसे पकने वाले हैं?
इसमें जो है उसको क्रियान्वयन जो है करीब 25,000 बच्चों के लिए जो है और 3-4 महीने में जो है ये रेडी हो जाएगा। लेकिन 1 लाख बच्चों के लिए जो है अभी धनराशि हमारे पास उतना नहीं है पूरा प्लांट एंड मशीनरी को क्रियान्वयन करने के लिए, वो 1-2 साल लगेगी हमको करने में, लेकिन बाकी सब होगा। ये यहाँ जो होता है वो स्टीम कुकिंग से होगा। ये जो कुकर आप देख रहे हैं ये चावल का कुकर है, तो भाप जो है बनता है स्टीम बॉयलर में, और बॉयलर से पाइपलाइन में जो इसको कनेक्ट किया जाएगा। और ये 100 किलो चावल जो है करीब 15 मिनट में बन जाता है। एक बार बन गया तो इसको जो है चावल को गिराया जाता है उस तरफ, और फिर वो ग्रेविटेशन से जो है वो उस तरफ गिरा जाएगा और फिर बर्तनों में पैक किया जाएगा, और उधर से जो है नीचे से जो है वो लोडिंग बे के लिए जाएगा, गाड़ियों में जो है भर दिया जाएगा।
चावल और दाल, चावल इसमें पकेंगे, दाल इसमें
चावल जैसे कि 3-4 चावल का है, फिर 2 दाल का है अभी फिलहाल के लिए।
फिलहाल के लिए।
ये बहुत मात्रा बहुत बढ़ेगा इसका कुकर्स का। तो ये दाल इसमें बनेगा, दाल भी जो है उसी सिस्टम से जाएगा, यहाँ से नीचे जो है हाँ स्टीम से ही पकेगा और नीचे जाएगा वो, और कलेक्शन टैंक होगा उसका,
अच्छा, स्टीम से ही पकेगा, यहाँ से कलेक्शन होगा मतलब ये।
हाँ वहाँ से बाहर की तरफ कलेक्शन होगा, और कलेक्शन टैंक में जो है वो उसको बर्तन में, फाइनल बर्तनों में जो है पैक किया जाएगा, गाड़ियों में जो है लोड हो जाएगा।
और जो बड़ा वाला जो दिख रहा है वो क्या है?
हाँ वो भी दाल का ही है, जैसे कि ये दाल का है, ये 1200 लीटर का दाल का कुकर है, और वो 3000 लीटर का कुकर दाल कुकर है।
दाल। और एक चीज और, जैसे अगर हम लोग भी वहाँ पे देख रहे थे या सुन रहे थे, आप लोग वहाँ पे मंच पे भी बात कर रहे थे, लेकिन एक समस्या ये आती है कि जाते जाते जो ट्रैवलिंग लगेगा उसमें खाना ठंडा होने का चांस ज़्यादा।
हाँ जी हाँ जी। नहीं नहीं ठंडा नहीं होगा। आप यहाँ पर देखेंगे तो जो है ये है बर्तन जहाँ पाना लेके जाएंगे, ये एक्चुअली इंसुलेटेड वेजल्स है, मतलब बर्तन जो है उसमें गरम, जैसे कि थर्मस है उसी तरह का थर्मस का बर्तन है ये।
स्पेशल डिजाइन किया गया है आप लोग के लिए।
हाँ स्पेशल डिज़ाइन किया गया। जैसे कि चावल जो है हमने पैक किया तो 4 घंटे के बाद में वो 70 डिग्री रहेगा वो खाने का टेम्परेचर, तो आप 70 डिग्री का खाना जो है आप हाथ में नहीं लगा पाएंगे, हाथ भी नहीं लगा पाएंगे।
और हम जहाँ तक हम अगर आपके साइट पे देख रहे थे और अगर बहुत सारे सोशल मीडिया पर है कि आपका किचन ISO से सर्टिफाइड है।
ISO 22000 certified है हमारा सारा किचन्स। तो उसकी गुणवत्ता मतलब ISO 22000 लाना मतलब उस काम की प्रक्रिया में हर प्रक्रिया को जो है एक सिस्टम से हमको करना है, तो वो हमारा किचन जो है उसका ऑलरेडी सर्टिफिकेशन हमको मिला है कई किचनों को।
एक और चुनौती का सामना आपको करना पड़ेगा, आपने सिटी में ज़्यादा किया है, जैसे बेंगलोर हो गया, ऐसे सिटी में किया है।
नहीं नहीं छोटे छोटे, हाँ नहीं नहीं ऐसा नहीं है, छोटे छोटे शहरों में भी हम लोग कई जगह है, जैसे मथुरा जिला है वो छोटा जगह है, दुर्ग जिला है छत्तीसगढ़ में, वहाँ हम लोग कर रहे हैं, राउरकेला में हम लोग कर रहे हैं। तो टायर 2, टायर 3, टायर 1 सब प्रकार की किचन में हम लोग।
सब जगह पे किए हैं, लेकिन झारखंड का परिवेश कुछ अलग है। यहाँ पे आपको दो चीज़ें, पहले तो रोड्स की समस्या आपको बहुत ज़्यादा मिलेगी। सुदूर इलाके में जहाँ आदिवासी लोग रहते हैं वहाँ पे अभी तक रोड्स नहीं है, तो वहाँ पे कैसे पहुँचेंगे आप?
तो जैसे कि जो है ये सेंट्रलाइज किचन मॉडल के लिए एक चीज़ अनिवार्य है, वो है रोड। रोड के बिना जो है हम लोग इस किचन बनाकर जो है हम लोग स्कूल तक नहीं पहुंचाएंगे। लेकिन हमने जो 1 लाख बच्चों के लिए फीड करना है वो जहाँ जहाँ रोड व्यवस्था है वही स्कूलों का हम लोग शामिल कर रहे हैं।
अच्छा, अभी फिलहाल के लिए किस स्कूलों में खाना जाएगा?
अभी जो है परसों से जो है मंडे से जो है करीब करीब 3000 बच्चों के लिए जो करीब करीब 25 स्कूलों में जो आसपास की स्कूलों में जो है जाएगा, हजारीबाग हाँ, उसके अंतर्गत ही आएगा सारा।
हजारीबाग सदर की बात। अच्छा, और बाकी थोड़ा सा एक और लास्ट था कि रोजगार से आप यहाँ के लोकल स्थानीय लोगों को कैसे जोड़ेंगे?
बिल्कुल, जो भी यहाँ काम करेंगे वो स्थानीय लोग ही करेंगे, थोड़ी ना बाहर से आएंगे, सब लोग स्थानीय लोग ही काम करेंगे। और जो भी काम करने वाले हैं उनको जो है जो मिनिमम वेजेस एक्ट है, ES है, PF है, ये सब जो है कई यहाँ के लोगों को मालूम भी नहीं होगा, लेकिन उन सबको ये फैसिलिटी मिलेगा।
लेकिन झारखंड में जितनी भी कंपनियां आई हैं उनके ऊपर आरोप लगता रहता है, आप तो NGO भी हैं, फिर भी आप बड़े किचन, बड़े लेवल पे काम, मास लेवल पे आप काम कर रहे हैं, लेकिन उनके ऊपर आरोप लगते आया है कि जो लेबर क्लास लोग हैं उन्हीं को सिर्फ यहाँ पे हायर किया जाता है और जो टॉप में हैं उनको बाहर से हायर किया जाता है।
हाँ देखिए, ऐसा है ना कि एक तो जैसे कि हम लोग यहाँ की लोगों के लिए ट्रेन करेंगे, क्योंकि ये किचन चलाने के लिए थोड़ा एबिलिटी भी चाहिए ना, कि ऐसा नहीं है कि जो है आप कोई भी आके इसको चला पाएगा। तो हमको 1-2 साल जो है हमको बाहर से आदमी रखना ही पड़ेगा जो इसको जानता है, और फिर यहाँ के लोग जो है जब सीख जाएंगे तो हम बाहर के आदमी को आपको सैलरी ज़्यादा देना है भाई। कोई नहीं चाहता है कि बाहर के आदमी लेके आए, क्योंकि सब चाहता है लोकल को आदमी रखे। लेकिन जब प्रॉब्लम ये होता है कि जो है जब एबिलिटी नहीं होता है तो बाहर ढूंढना पड़ता है। तो ये ऐसा नहीं है कि जो हमको ऊपर का आदमी बाहर से लाना है, ऐसा नहीं, कुछ नहीं है कि हमको जो है काम कराना है, बस वो उद्देश्य है।
एक और सवाल जहन में आया तो हम आपसे पूछ लेते हैं कि लोग, कोई भी कंपनी अगर यहाँ आती है, कोई भी NGO आते हैं यहाँ पे, तो सबसे पहले रहता है कि झारखंड मतलब करप्शन। अगर हम झारखंड स्टेट में जा रहे हैं तो बिना करप्शन का यहाँ पे कुछ होता नहीं है, क्योंकि झारखंड का पीछा करप्शन कभी छोड़ा नहीं है। तो क्या आप यहाँ पे आए, आपके यहाँ जो स्थानीय प्रशासन है, नेता हैं और भी है, जिला प्रशासन है, राज्य सरकार है, तो क्या आपको कहीं पे ऐसा लगा कि करप्शन आपका काम में बाधा बन रहा है?
देखिए, हर जगह पे, मैं भारत में कई जगह पे काम किया हूँ, कर रहा हूँ, करप्शन हर जगह पे है। ऐसा नहीं कि जो है सिर्फ झारखंड में करप्शन है, यहाँ हर जगह पे बहुत अच्छे लोग भी है। तो ये दोनों पहलू है, ज़िंदगी है। आपको रावण भी मिलेगा तो राम भी मिलेगा, आपको कृष्ण भी मिलेगा, कंस भी मिलेगा। आपको उनसे डील करना है, आपको काम करना है तो कंस से भी डील करना है, रावण से भी डील करना है, और राम की कृपा और कृष्ण की कृपा से जो इन लोगों से जो जूझ लेंगे। तो ये जीवन का सिलसिला है, जीवन का सत्य भी है। तो ये तो जो है हर जगह पे है, उसको डील करना है, कैसे करना है, क्या करना है, वो हम लोग देख लेंगे, उसको हैंडल कर लेंगे।
आपका थोड़ा आपका परिचय से।
हाँ, मैं व्योमपाद दास, अक्षय पात्रा यहाँ झारखंड का अध्यक्ष हूँ और करीब 24 साल से जो है हम लोग, 25 साल से जो है मैं इस संस्था से जुड़ा हूँ।
चलिए, आप देख रहे हैं हम उसी किचन में खड़े हैं जहां से कुछ दिनों के बाद 1 लाख सरकारी स्कूल के बच्चों को पौष्टिक आहार देगी अक्षय पात्रा का ये किचन। आज महामहिम राज्यपाल और हजारीबाग के जो सांसद हैं जयंत सिन्हा जी के द्वारा ये उसका उद्घाटन किया गया और लोग लगे हैं जोर शोर से, जितना जल्दी हो उतना जल्दी ये किचन शुरू हो जाएगा और बच्चों को पौष्टिक आहार मिलना शुरू हो जाएगा। मेरा नाम है अमित और आप देख रहे थे the panchayat news. नमस्कार।